एक गाउं में रंगुन दादा नाम का एक बड़ा दादा था उससे सारे गाउवाले डरते थे वो अगर गाउं के किसी गली में आ जाता तो गाउवाले रुख जाते थे और सर जुका कि उससे नमस्कार करते थे उसके नजरों से नजरे मिला के बात करने का हिम्मत किसी में नहीं था वो अगर दुकानों के सामने जाके खड़ा हो जाता सारे दुकांदार दौड के आते और उसके अनुचरों को हफ्ता दे देते ये साथ-साथ जमीनों का सेटलमेंट भी करता था और इसके साथ साथ पूरे गाउं को वो वार्निंग दे रखा था वार्निंग ये था चाहे माइक पर हो टेपरेगॉडर पर हो या टीवी पर हो उससे संगीत सुनाई नहीं देनी चाहिए कहीं उससे संगीत सुन ली तो उनकी खैर नहीं उसके अनुचर गाउंवालों को इसकी वार्निंग देते ही रहते थे इनके वज़े से गाउंवाले अपने घरों में छिपकर आवास कम करके संगीत सुना करते थे एक दिन रंगुन दादा अपने साथियों के साथ किसी का घर आदम का और घर के मालिक सादुरम से कहा तू और तेरा परिवार गए काम से इसे आकरी वार्निंग समझ ले बोली रहा था इतने में साथुरम का बेटा सिंबू उसके आने से अंजान घर के अंदर टेप रेकॉडर चला दिया और उसमे से तीन बार म्यूजिक आने लगा बस रंगुनदादा ने नाचना शुरू करें ताल बजरा था और रंगुनदादा पागलों की तरह नाच रहा है ये दिखकर उसके साथ ही अवाक हो गया सादुरम और उसकी बीवी भी आसचरीय चकितो के उसे देखने ले इधर रंगून दादा दुनिया को भूल नाच रहा था सिम्बू टेप रेकॉडर साथ लेकर बाहर आई रंगून दादा को नाचते हुए देखकर उसने सोचा ये क्या हो रहा है उसने आवाज बंद कर दी और रंगून दादा ने नाचना बंद कर दिया इधर सब हैरानों के उसे देख रहे थे सिम्भू को कुछ शक हुआ उसना फिर से टेपरेगादर चालू कर दिया रदमुन्दा था फिर से नाचने लगा वो पागलों की तेरा पूद रहा था ओहो ये बात है ताल बचता है तो बिना नाचे ये रुख नहीं सकता में भी नाचने लगा तो हमसे डरेगा कौन अरे बबे इसका धंदा गया तो हम तो रास्ते पे आ जाएंगा वो दोड़ता हुआ गया सिम्भू से टेप रेकॉडर चीन लिया और उसे बंद कर दिया बस रंगुन दादा ने भी नाचना बंद कर दिया फिर सातियों से उसना पूछा क्या हुआ था है हाँ एक तो मेरा सास फुल रहा है उपर से पसीना पसीना हो रहा हूँ बाप ले इसे पता भी नहीं है कि ये नाचना था सोचकर कुछ ने दादा आप थोड़ा जादा थक गया है और कुछ ने समझ गया ना चार दिन के अंदर घर खाली नहीं हुआ ना तू तो गया बेटा सिम्भू को उसकी कमजोरी समझ में आ गये दूसरे दिन रंगुन दादा गाओं में निकला सब लोग रुख गये और सर जुका लिये इतने में सिम्भू एक दिवार के पीछे चुपकर टेप रेकॉडर चला दिये और रंगुन दादा का नाच चालो वो उचल रहा था पहले तो लोग चौक गये बाद में उसका वो भारी शरीर लेके उसे नाचते देख साब हसने लगे पर वो तो नाचे जा रहा था उसके साथी घबरा गये और आवास कहां से आ रही थी उसे ढूण ले ले इधर रंगुन दादा पागलो की तरह खूद रहा था और गाउवाला से हसी रोका नहीं जा रहा था वो इतना हसने लगे कि पेट बे दर्ध होने लगे उसके साथी आवास ढूण रहे थे इधर सिंबु जगा बदल-बदल कर उनसे चिपकर टेप रेकॉडर चालू रखा इधर रंगुन दादा नाचे जा रहा था नूरा गाउव जमा हो गया और हस हस के मर रहे थे रंगुन दादा एक घंटे तक बिना रुके नाच था गए आखिर वो बेहोश होकर गिर गया उसके साथ ही उससे उठा कर ले गया इसके बाद सिम्बु आया उसने पूरे गाउव वालों को उसके कमजोरी के बारे में समझाया दूसरे दिन सारे गाउव वाले ने अपने घर के सामने दुकानों के सामने बड़े-बड़े माइक सेट लगा दिया रंगुन दादा के आते ही उन्होंने बजाना चालू कर दिया बस वो दुनिया को भोल वो नाच रहा था उसके साथ ही जब जबर्दस्ती माइक उतारने गये गाउव वालों ने डंडे उठाए वो सब डर गये नाचता हुआ रंगुन दादा को उठा लिये और वहां से भागे पूरी गाउव ने सिम्बू को साभाशी दिया और इसके बात सबने मिलकर हिम्मत करके रंगुन दादा पर पुलिस कंपलेंट दे दिया तो पुलिस ने उसे जेल में डाल दिया और जेल में अगर वो कभी भी पुलिस को हुल देने की कोशिश करता पुलिस सबरे म्यूजिक चला देते वो जेल में धिंकिनक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक्डदक् में भी नाचने लगा। तब डॉक्टर ने मुझ से कहा कि नाच ना बंद कर दो। तो काम ढूडते धूडते मैं ये गाउं आ पहुंचा। सारे गाउं वाले मेरा आकार देखके मुझसे डरने लगे। तो मैंने दादागरी की धंदा चालू कर दी। पर आज भी कहीं से भी मुझसे मेरी कान में चले याती, मेरा नाच चालू हो जाता था। एई स्टील सामान, पुरारी साडियों के बदले में नई स्टील सामान, लेलो माई, लेलो साडी ले आओ, मत के पतिले ले जाओ, साडी ले आओ। उकारता हुआ वो गलियों में घुमता था। कुछ औरत अपने पुराने साडियों को उससे बदल कर स्टील के मत के, पतिले, प्लेट्स वगेरा उससे ले लिया करते थे। उन साडियों को वो बास के गाओं में सकेंडान का साडियों का वैपारी को दे कर उससे पैसे ले लिया करता था। और फिर पैसे ले जाकर अपने बीवी को दे दिया करता था। कमाई इनकी अच्छी खासी थी, तो घर में किसी चीज की कमी नहीं थी। एक दिन उसकी बीवी ने कहा, सुनिये जी, और कितने साल इन पुराने साडियों का धंदा करेंगे। हम एक साडियों का दुकान ही खोल देते हैं। गाओं में एक भी साडियों का दुकान तो है नहीं। वैसे भी सारी औरतों को शहर जाकर साडियाँ खरीदने पड़ती हैं। ये सुनकर सुमेश ने कहा, साडियों की दुकान, दुकान लगाने में तो काफी पैसे लगेंगे। साडिया खरीदने मुंबई जाना पड़ेगा, इतने पैसे हमारे पास कहा है। उसकी बीवी ने जवाब दिया कोई ज़रूरत नहीं है जी इस समस्या का हल मेरे पास है आपका साला कपड़ों को रंगने का धंदा करता है न आप रोज टील के बरतन बेच के जो पुरानी साड़िया लाते हो उन्हें फिर से रंग देंगे और अपनी दुकान में सजा कर बेच देंगे किसी को पता भी नहीं चलेगा और मुनाफ़ा अच्छा खासा हो जाएगा सही कहा न सोमिश ने कहा अरे वाह मुझे पता ही नहीं था तू इतनी चालाक निकलेगी इतने दिनों बाद एक बड़िया काम की चीज बताई तूने शाबाश उस दिन के बाद से स्टील सामाल के बदले में पुराने साड़िया लेता था और उन्हें ले जाकर अपने साले के दुकान पर दे आता था दूसरे दिन तक साड़ियों को रंग कर साला उसे वापस दे दिया करता था साड़िया एद्दम नई और चमकदार बन जाती थी तो सोमेश सोसता था अब किसी को क्या पता चलेगा इस तरह कुछी दिनों में कई सारे साड़िया जमा हो गए फिर उन्हेंने साड़ि की दुकान ही खोल दी उस गाउ में कोई दूसरा साड़ि का दुकान तो था नहीं सारी अवरते इनके दुकान में उमर पड़ते थे वो उनसे पुराने साड़िया लेता था उन्हें रंगता था और उनी को ज्यादा दाम में वही साड़िया बेच देता था बेचरे गाउं वाले सरल सिधे होते हैं उनको पता नहीं चलता था और वही साड़िया पैनकर वो खुश होते थे सोमेश और उसकी बीवी कुछी दिनों में बहुत पैसे कमा लिए एक दिन गंगा बाई नाम की एक ओरत उनके दुकान पर आई दुकान में बैठी सोमेश की बीवी से उसने कहा गंदाम में कोई अच्छी सी साड़ि दिखाओ तो शोमिश की बीवी ने एक साड़ी निकाली और ये साड़ी लीजिए गमदाम में एक इफाइदी भी है इस साड़ी का रंग तो देखे कैसे चमक रहा है गंगा भाई को साड़ी पसंद आया उसने पैसे दिये और साड़ी ले गई गर पहुँचने के बाद उसने साड़ी खोल के देखा तो वो चौके उस साड़ी पर उसका खुद का किया हुआ एंब्रोइडरी उसे दिख रहा था वो तुरंत अपने पती के पास गई और उसे अपना साड़ी दिखाया सुनिए जी, सर इधर तो देखिए अब जानते हो ना मैं अपने हर साड़ी पर एंब्रोइडरी करती हूँ इस साड़ी को मैंने पिछले हफ़ते स्टील के बरतनों के बदले दिया था और आज उसी साड़ी को मैंने उनके दुकान से खरीदा ये पक्का वही साड़ी है, सिर्फ रंग बदला है उसका पती ने कहा, ऐसा क्या सोमेश अचकल बहुत कमा रहा है, मैं भी सोच रहा था कैसे अब समझ में आया है, उसे मैं रंगो हथ पकड़ूँगा दूसरे दिन उसने सोमेश का पिछा किया और उसने देखा कि सोमेश पुरानी साड़ियां अपने साले को दे रहा है और साले साब नई साड़ियां उसे दे रहा है वो तुरंद गया और गाउप्रधान को पूरी बात खुल के बताई दूसरे दिन सोमेश यथारिती अपना गाड़ी लेके स्टील सामान बेचते हुए उस गली में से गुजरा अच्छानक गली के सारे आउरते मिलकर जाड़ू और लाठिया लेकर उस पर तूट पड़े और प्रधान साब भी संत्रियों को लेकर वहाँ पहुंच गे संत्रियों से गिरफ्तर करके ले गए तो बच्चों लालच बहुत बुरी बात है सच्चाई और धर्म के रहा पर चलकर सुकी रोटी खालो चलेगा पर लालच करोगे तो जो है वो भी जाएगा समझ गए?